जिपलेप ने अपना 28 वा इस्थापना दिवस वर्चूल मनाया तुरित प्रतिक्रिया की हामी संस्था जीला पत्र लेखक परिशत का शनिवार को 28 वा इस्थापना दिवस मनाये गया वर्चूल तरीके से मनाए गए इस इस्थापना दिवस में खरगोन, खंडवा, खाचरोद, महितपूर, जावरा, बर्नगर, उज्जन सहीत प्रदेश के अन्य सहरों के वरिष्ट पत्र लेखकों ने इसमें भाग लिया खरगोन से ब्यूरो की रिपोर्ट जिला पत्र लेखक परिशक जिकलेप का आज 28 इस्थापना दिवस समारो है प्रदेश भर के पत्र लेखकों ने वर्चूल तरीके से इस्थापना दिवस को मनाया पांस सितंबर 1992 को भिला पत्र लेखक परिशक का गठन वरिष्ट पत्र लेखक वह पत्र लेखकों के मार्क दर्सक श्री राकेश राणाजी के सोरक्षन में किया गया था तब से जिपलेव ने खरवोन सहर के अंदर कई साहितिक आयजोनों को किये लगबक साथ सो साहितिक आयजोनों में पत्र लेखकों के पित्र पुरुस सशिकांद भट्टिजी की इसम्रती में इस तापि सशिसमान समारोबी आयजीत किये गए साथ ही वरिष्ट पत्र लेखकों को इस समान से नमाजा गया खरबुन सहर के पत्र लेखकों के साथ मिलका जिपलेप का यह पोधा आज बटप्रक्ष बन गया है इसमें स्री राने जी की मेहनत वह प्रेवना काफी सरानी रही है आज जिपलेप 28 वरस में प्रवेश कर रहा है और प्रदेश भर के पत्र लेखक आज इस संस्था से जुड़े हैं यह गवरों का चान हैं पूरे जिपलेप परिवार के लिए भी गवरों का चान हैं जिला पत्र लेखक परिशत के 28 में स्थापना दिवस पर प्रदेश भर के सभी पत्र लेखकों को हार्दिक हार्दिक बधाई यह हर्श का विशे है कि 27 वर्ष पूर आज ही के दिन पत्र लेखक बिधा को समर्पित और पत्र लेखकों के हितार्थ जो संगठन चार लोगों की मौझूदगी में प्रारम्ब हुआ था आज वो विशाल परिवार के रूप में हो गया है पत्र लेखकों को नई चुनोतियों से सामना करना पड़ रहा है अब लिखा हुआ पढ़ने की आदत छूटती जा रही है इसलिए पत्र लेखन अगबारों से होते हुए सोशल मीडिया तक पहुँच गया है और यह जरूरी है वेचारिक अभिव्यक्ति के लिए कि हम समय से कदमताल करते पे चलें भविष्य में पत्र लेखन विधा को समाज और सरकार सम्मान दे और पत्र लेखन को को आर्थिक सुविधा और साहिधा भी उपलब्द हो इसे तू कारगर प्रयास करने की कोशिश करेगी जिला पत्र लेखन परिशद एक बार पुना आप सब को हारदिक बदाई जिपले परिवार के सभी मित्रों को ये निवेदन कि वे पत्र लेखन से समाज के समक्ष मोजूद चुनोतियों समस्याओं के लिए अपनी अभिव्यक्ति निरंतर जारी रखें धन्यवाद हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले